जय माता दी दोस्तों, माता रानी आपकी सारी मनोकामनाएँ पूर्ण करें और आप जीवन में खूब सारी तरक्की करें। इसी के साथ आज का जो वीडियो है वो मैं शुरू कर रही हूँ। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ पीरियड्स के बारे में। बहुत सारे प्रश्न जो हैं वो मुझे मिल रहे हैं कि पीरियड्स के बाल जो हैं वो हमें कितने दिन बाद धोनी चाहिए, पूजा कब करना चाहिए, सिंदूर कब लगा लगाना चाहिए। बहुत सारे प्रश्न जो है वो मिल रहे हैं। वैसे मैंने इन टॉपिक पे वीडियो जो है वो पहले ही बना रखी है, अगर आपने नहीं देखी है तो इस वीडियो को मैं एक बार फिर से रिपीट कर दे रही हूँ ताकि आप सबको बहुत ही अच्छे से सारी जानकारी जो है वो मिल जाए। और जो भी बहनें नई जुड़ रही हैं हमारे चैनल से, उनको भी सारी जानकारी जो है वो बिल्कुल डिटेल से मिल जाए। देखिए, पीरियड्स के बाल जो हैं वो अपने अपने घर की मान्यता के अनुसार, अपने अपने घर की परंपराओं के अनुसार, बहुत सारे लोगों के यहाँ कुछ अलग परंपराएं होती हैं और कुछ लोग अलग परंपराएं निभाते हैं। हमारे यहाँ जैसा होता है वो मैं इस वीडियो में शेयर कर रही हूँ। आप लोग इस वीडियो के हिसाब से भी कर सकते हैं या आप चाहें तो अपने घर के जो भी बड़े बुजुर्ग हैं उनसे भी राय जो है वो ले सकते हैं। पहला जो प्रश्न है वो ये है कि बाल जो है वो हमें कब और कितने दिन बाद धोने चाहिए। तो देखिए, जो पीरियड्स के बाल हों या कोई भी बाल हों, हमें एकादशी, पूर्णिमा और अमावस्या के दिन बाल जो है वो नहीं धोने चाहिए। ऐसा जो है वो नियम बनाया गया है। ऐसा नहीं है कि किसी शास्त्र से प्रमाणित है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि शास्त्रों में जो भी हमारे बालों को धोने का नियम है वो कहीं भी व्याख्यान नहीं किया गया है, कहीं भी बताया नहीं गया है। बस हम अपने बड़े बुजुर्गों से जो सुनते चले आ रहे हैं उन्हीं नियमों का पालन जो है वो कर रहे हैं। तो हमारे बड़े बुजुर्ग कहते हैं कि हमें एकादशी, अमावस्या और पूर्णिमा के दिन भूल के भी बाल जो है वो नहीं धोने चाहिए। इस दिन पूर्णतया बाल जो है वो धोना निषेध बताया गया है। साथ ही साथ पीरियड्स के जो बाल हैं वो आप किसी भी दिन धो सकते हैं, इसमें वारों का कोई भी महत्व जो है वो नहीं होता है। लेकिन मैं आपसे बोलूँगी कि अगर पीरियड कि अगर पीरियड्स के बाल हैं तो आप मंगलवार वाले दिन, गुरुवार वाले दिन, रविवार वाले दिन, इन तीनों दिन में धो सकते हैं, कोई भी दिक्कत जो है वो नहीं है। क्योंकि जब अच्छे दिन होते हैं, मतलब हम वैसे बाल धुलते हैं तो इन दिनों में बाल जो है वो नहीं धुले जाते हैं, लेकिन जब पीरियड्स के बाल हैं तो ही अच्छे दिन में नहीं धुले जाते हैं, इन वारों में ही बाल जो है वो धुले जाते हैं। रविवार वाले दिन, मंगलवार वाले दिन और गुरुवार वाले दिन, इन दिनों आप बाल धो सकते हैं पीरियड्स, इसमें कोई भी दिक्कत, कोई भी मतभेद जो है वो नहीं है। साथ ही साथ बाल जो है वो आपको एक तीसरे दिन धोने चाहिए। एक अगर पाँचवें दिन पूर्णतः शुद्ध हो जाती हैं तो पाँचवें दिन धो, या, या आप चाहें तो सातवें दिन बालों को जो है वो धोना चाहिए। जिस भी प्रकार से आपका जो शुद्धिकरण है वो होता है उस प्रकार से बाल जो है वो धोना चाहिए। हमारे यहाँ बालों को धोने का दो बार का विधान है, इसलिए हमारे यहाँ बाल जो है वो दो बार धुले जाते हैं। पहले जो बाल हैं वो हमारे यहाँ तीसरे दिन धुले जाते हैं और जो दूसरे बाल हैं वो जिस दिन आप पूर्णतया शुद्ध हो रही होती हैं उस दिन धुले जाते हैं, भले वो चौथा दिन है, पांचवा दिन है या छठवां दिन है या सातवां दिन है, वो आपके शरीर के अनुरूप है कि आपका शरीर जो है वो कितने दिन में साफ़ सुथरा हो जाता है। लेकिन जब तीसरे दिन बाल धुले जाते हैं तो जो पूजा है वो नहीं की जाती है। पूजा हमारे दूसरे दिन के बाल धुलने के बाद ही पूजा जो है वो हम कर सकते हैं।
तो पहला प्रश्न ये रहा कि बाल जो है वो कितने दिन में धोने चाहिए, तो तीसरे दिन पहले जो बाल है वो धुलने चाहिए। उसके बाद जब हम पूर्णतया शुद्ध हो जाते हैं, मतलब जैसे मान लीजिए कि पाँच दिन में हम पूरी तरीके से शुद्ध होते हैं, तो फिर हमें पाँचवें दिन या छठवें दिन बाल जो है वो धो के और स्नान करना चाहिए। दूसरा जो प्रश्न है वो ये है कि सिंदूर कब लगाना चाहिए। तो देखिए, सिंदूर जो है वो बहुत ज़्यादा पावन होता है, पवित्र होता है, इसलिए जो लिक्विड वाला सिंदूर है वो हम कभी भी लगा सकते हैं, भले ही हमारा पीरियड्स आ गया, क्योंकि कई बहुत सारी बहनें होती हैं, शादी विवाह में जाना होता है या बाहर कामकाज करने जाती हैं, बिना सिंदूर के वो नहीं निकलती हैं, तो ऐसी माताएं बहनें लिक्विड वाला सिंदूर जो है वो लगा सकती हैं, इसमें कोई भी मतभेद जो है वो नहीं है। लेकिन सूखा वाला सिंदूर तभी लगाया जाता है जब हम पूर्णतया शुद्ध और साफ हो जाते हैं। अगर आप पाँच दिन में पूरी तरीके से शुद्ध हो जाती हैं तो पाँचवें दिन बाल धुलने के बाद में आपको जो सिंदूर है वो लगा लेना चाहिए। अब बहुत सारी बहनों के ये भी प्रश्न आते हैं कि दीदी सिंदूर जो है वो किस अवस्था में हमें लगाना चाहिए, मतलब कुछ खा के या ऐसे ही लगाना चाहिए। तो देखिए, सबके घर की अलग अलग परंपरा है। हमारे यहाँ की परंपरा है कि कुछ मीठा खा के बाल जो है सिंदूर जो है वो लगाया जाता है। अगर आपके यहाँ ऐसा है तो आप भले ही चीनी का दो दाना डालें, उसके बाद ही सिंदूर लगाएं। गीले बालों में कभी भी सिंदूर ना लगाएं, इस बात को आपको हमेशा याद में रखना है। दूसरा, बासे मुंह कभी भी सिंदूर नहीं लगाना चाहिए। तीसरी जो महत्वपूर्ण बात है वो ये है कि आपको कभी भी मांग को खोल के, मतलब सर में बिना पल्लू रखे सिंदूर नहीं लगाना चाहिए, आपको सर में पल्लू डाल के ही सिंदूर जो है वो लगानी चाहिए। इन चीज़ों का आपको विशेष रूप से ध्यान देना चाहिए। साथ ही साथ अगर आप तीसरे दिन बाल धुलती हैं और अगर आप शुद्ध हो चुकी हैं तो आप इस दिन भी सिंदूर लगा सकती हैं, या आप चाहें तो जिस दिन पूर्णतः शुद्ध हो जाती हैं उसी दिन आपको सिंदूर जो है वो लगाना चाहिए। तो ये आपका दूसरा प्रश्न जो है वो भी क्लियर हो गया। अब मैं तीसरा प्रश्न ले लेती हूँ कि जो पूजा है वो हमें कितने दिन बाद करनी चाहिए। तो देखिए तो देखिए मैं पूजा की अगर बात करूँ तो पूजा का जो वर्णन है वो हमारे धार्मिक ग्रंथों में, धार्मिक पुस्तकों में मिल जाता है। तो जो पुस्तकें हैं उसमें तीन दिन का रजस्वला धर्म नारी अशुद्धि की अवस्था में तीन दिन रहती, तीन दिन का वर्णन जो है वो मिल जाता है। लेकिन तीन दिन में कोई भी स्त्री, कोई भी नारी, कोई भी माता बहनें जो है वो पूजा नहीं करती हैं। ऐसे में जो भी देवी की पूजा होती है, जो भी जैसे दुर्गा माता हो गया, काली माता हो गया, या जो भी माता होती हैं उनकी पूजा पाँचवें दिन, और जो देव होते हैं उनकी पूजा जो है वो हमें सातवें दिन करनी चाहिए। लेकिन इन बीच में आपको एक चीज़ और याद रखना चाहिए, जब आप पूर्णतया शुद्ध हो जाती हैं तभी आपको पूजा पाठ इत्यादि करना चाहिए, उससे पहले आपको नहीं करना चाहिए। अगर आप पाँचवें दिन भी अशुद्धि की अवस्था में रहती हैं, छठवें दिन पूर्णतया साफ़ सुथरी होती हैं तो आप छठवें दिन पूजा करें। अगर आप सातवें दिन पूर्णतया शुद्ध और साफ़ होती हैं तो आप सातवें दिन पूजा करें। कभी भी पीरियड्स के बीच में पूजा नहीं करनी चाहिए, भले ही आपको उस समय पता ना चले, लेकिन कहते हैं भगवान की जो लाठी होती है उसमें शोर जो है वो नहीं होता है, उसमें मार जो है वो बहुत ज़्यादा होती है। इसी प्रकार से जब कोई हम काम ख़राब कर देते हैं या भगवान का ऐसा कार्य जो हमें वर्जित नहीं, जो हम नहीं कर सकते वो कर देते हैं, तो भगवान किसी न किसी रूप में हमें जो एक तरीके से दंड है वो अवश्य रूप से देते हैं, इसलिए हमें कभी भी भूल के भी ऐसे कार्य जो है वो नहीं करने चाहिए। तो जो देवी होती हैं उनकी पूजा पाँचवें दिन और जो देव होते हैं उनकी पूजा सातवें दिन हमें तभी करनी चाहिए जब हम पूर्णतया साफ और शुद्धि की अवस्था में होते हैं, तब हमें पूजा जो है वो करनी चाहिए। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको सारे प्रश्नों के जवाब बहुत ही अच्छे से सरल तरीके से मिल गए होंगे। अगर आपके मन में कोई प्रश्न है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आप मुझे सपोर्ट कर सकते हैं इस चैनल को सब्सक्राइब करके। आज का वीडियो यहीं पे समाप्त कर रही हूँ दोस्तों, जय माता दी।